Now uh, we have already we have discussed about uh, mean, mode, ogive और 14.3 now median, last topic of statistics class 10th, ठीक है। Median of group data, median of group data. हमने पहले मीन पढ़ा, मीन के बारे में स्टडी किया, मॉड और ओजीव जो हमारे statistics के प्रीवियस वीडियोस हैं उसमें मीन, median, मीन, मॉड और ओजीव हमने ऑलरेडी डिस्कस किया, लेस देन टाइप और more than type. Now we will discuss median of group data 14.3, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज़ है median. We have study about median in class ninth, class ninth में भी हमने पढ़ा हुआ है इसके बारे में। The median होता क्या है, median, median gives the value of the middle most observation in the data, ठीक है। मिडल मोस्ट का मतलब बीच की वैल्यू होती है median. जो डाटा होता है ना, एक हॉरिजॉन्टल अगर मान लो कोई डाटा दिया हुआ है, मिडल वैल्यू जिसे बोलते हैं, median, मिडल वैल्यू, बीच की वैल्यू, ठीक है। Middle most observation in the data is called median, is called median. Formula क्या है group data के लिए median का? Median का फॉर्मूला होता है L N by two minus C F upon F into में एच। इसमें एल है लोअर लिमिट, एन है number of observation, total number of observation, वो एन निकालेंगे, वो सब क्वेश्चन में क्लियर हो जाएगा। सी एफ कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी, जैसे हम ओजीव में ड्रॉ कर रहे थे, frequency of the median class, median class की फ्रीक्वेंसी। एच है क्लास साइज गैप, एच क्या है क्लास साइज। Median का फॉर्मूला हमारा ये है, फिर से देखो median का फॉर्मूला ये यूज़ करना है, L lower limit, L plus N by two, ठीक है, N by two minus C F upon F into H. N by two, N total number of observation, C F cumulative frequency, F median class, frequency of median class, H है क्लास साइज, ठीक है। तो क्वेश्चन में क्लियर होगा, देखो कैसे करना है। Let's see one question, NCERT question 14.3, question number 5, ठीक है। फाइंड median, ये एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन है। सी आई गिवन है 1500 टू 2000, 2000 से 2500, मतलब 500 का गैप है, ठीक है। 3000 से 3500। Frequencies are given, these are frequencies, ठीक है। 14, 56, 60, 86, 74, 62 और 48। तो सबसे पहले इसमें क्या करना है आपको, एक कॉलम बनाना है सी एफ का, कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी, ठीक है, कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी, सी एफ का एक कॉलम बना लेना, सी एफ का कॉलम बनाना है कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी का, ठीक है। कैसे निकालते हैं, लेस देन में याद होगा आपको, लेस देन टाइप ओजीव में 14 है, 14 लिख दो, ठीक है। 14 प्लस 56 70, 70 प्लस 60 One thirty, one thirty plus eighty six, two hundred sixteen, two hundred sixteen plus seventy four, two hundred ninety, two hundred nineteen plus sixty two, two ninety plus sixty two, three fifty two, three fifty plus forty eight, four hundred. जो लास्ट वाला है फिर से देखो कैसे ऐड करना है। जैसे मैंने लेस देन में किया था ना ओजीव, लेस देन में जो ओजीव में हमने सी एफ निकाला था वैसे ही ऐड करना है। जैसे फोर्टीन है, फोर्टीन लिख दिया यहाँ पे। अब फोर्टीन में फिफ्टी सिक्स ऐड करेंगे, सेवेंटी, सेवेंटी में सिक्सटी, थर्टी, थर्टी में एटी, वन थर्टी में eighty six, two hundred sixteen, two hundred sixteen में seventy four, two ninety, two ninety में sixty two, three fifty two, three fifty two में फोर्टी एट, फोर हंड्रेड। ठीक है, तो पहले जो फोर्टीन है उसको एज it is लिख दो, यहाँ पे फोर्टीन लिख दिया। फिर उसका फोर्टीन में अगली एंट्री ऐड होगी फिफ्टी सिक्स, सेवेंटी, सेवेंटी में अगली entry sixty, one thirty, one thirty में एटी सिक्स, टू हंड्रेड सिक्सटीन, फिर अगली एंट्री सेवेंटी फोर है, टू हंड्रेड सिक्सटीन में सेवेंटी फोर ऐड कर दो, टू नाइन्टी, टू नाइन्टी में अगली एंट्री सिक्सटी टू है, सिक्सटी टू ऐड किया, three fifty two, three fifty two में फोर्टी एट, फोर हंड्रेड। तो एन हमारा आ रहा है फोर हंड्रेड, एन कितना है फोर हंड्रेड। ठीक है, ये जो लास्ट वाला होता है वो एन होता है, एन बाई टू करना है, N by two, four hundred upon two किया कितना आ रहा है टू हंड्रेड। टू हंड्रेड जो है देखो वन थर्टी से ज़्यादा है ना, टू हंड्रेड, एक सौ तीस से ज़्यादा है, तो इसमें लाई करेगा दो सौ सोलह में। ठीक है, दो सौ सोलह में, एक सौ तीस और दो सौ सोलह के बीच में आता है ना टू हंड्रेड, तो टू हंड्रेड सिक्सटीन में लाई करेगा, इसमें लाई करेगा। इसके सामने देखो, इसके सामने median क्लास ये है थ्री थाउजेंड से लेके, ठीक है, दो सौ सोलह के सामने देखो फ्रंट सामने बिल्कुल थ्री थाउजेंड से थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड है, तो इसमें लोअर लिमिट कितना हो गया थ्री थाउजेंड, एच कितना है फाइव हंड्रेड का गैप है। सी एफ एक पहले वाला लेते हैं, कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी जो है ना एक पहले वाला लेते हैं, दो सौ सोलह से पहले क्या है एक सौ तीस, ये हमारा सी एफ हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा सी एफ। ठीक है, एक पहले वाला लेते हैं सी एफ, ये ध्यान रखना। इस median जब हम निकालते हैं तो सी एफ क्या लेते हैं, जो median क्लास होता है ना उससे एक पहले वाला। फ्रीक्वेंसी देखो एक सौ तीस के सामने फ्रीक्वेंसी है सिक्सटी, तो एफ हमारा ये फ्रीक्वेंसी, सॉरी फ्रीक्वेंसी कितना है देखो median क्लास दो सौ सोलह है तो दो सौ सोलह के सामने एटी सिक्स है, फ्रीक्वेंसी एटी सिक्स, सी एफ एक पहले वाला, ये सी एफ हो गया। ठीक है, ये सी एफ एक सौ तीस, एच फाइव हंड्रेड है, लोअर लिमिट क्या है थ्री हंड्रेड। median निकालने का फॉर्मूला ये होता है L N by two minus C F upon F into H. L है three thousand, N by two ये रहा टू हंड्रेड, टू हंड्रेड put कर दिया, सी एफ, सी एफ कितना है एक सौ तीस, एक सौ तीस पुट कर दिया, फ्रीक्वेंसी एटी सिक्स है, एच फाइव हंड्रेड है। तो अब देखो two hundred minus one thirty seventy आ गया, Seventy upon eighty six into five hundred, ये है ना। तो इसको मल्टीप्लाई किया one seven five double zero upon forty three, divide किया तो four hundred six point ninety eight, इतना आ रहा आंसर इसको ऐड करने पे three four zero six point ninety eight. Take another question. देखो ये क्वेश्चन नंबर, अ, सेवन, 14.3 का क्वेश्चन नंबर 7 है, एक्सरसाइज का ही क्वेश्चन है। 40 से 45, 45 से 50, 50 से 55, 60 से 65, 65 टू 75 का गैप है, 5 का गैप है, फ्रीक्वेंसी है 2 3 8 6 6 3 2, ठीक है। अब हमें क्या करना होता है, इसमें एक ही कॉलम बनता है सी एफ का, कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी, कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी, ठीक है। कैसे निकालते हैं देखो फिर से, कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसे निकाला जाता है। ये 2 है तो 2 लिख दिया, एज इट इज लिख दो। अब 2 में 3 ऐड करो, 5, 5 में 8, 13, 13 में 6, 19, 19 में 6, 25, 25 में 3, 28, 28 में 2 ऐड किया 30। तो जो लास्ट वाला है ना एन तीस, एन तीस हो गया, तो एन बाई टू करना है आपको। तीस अपॉन दो कितना होगा पंद्रह, फिफ्टीन, थर्टी अपॉन टू कितना होगा फिफ्टीन। फिफ्टीन जो है 13 से ज़्यादा है ना, तो 19 में लाई करेगा, ठीक है। 13 से ज़्यादा है ना 15, तो 19। अगली एंट्री क्या है 13 की, 13 के बाद अगली एंट्री क्या है 19 ही है, तो 15 19 में लाई करेगा। इसके सामने देखो 19 के सामने 55 टू 60 है, 55 टू ये रहा, 19 में लाई करेगा ना 15, 15 किसमें लाई करेगा 19 में, 15 13 से ज़्यादा है तो 19 में आएगा। इसके सामने क्या है 55 टू 60, इसमें लोअर लिमिट 55 है, गैप कितने का है एच, क्लास साइज 5, फ्रीक्वेंसी है 6, इसके सामने 19 के सामने फ्रीक्वेंसी क्या है 6, ये रहा। और सी एफ एक पहले वाला लेते हैं 13, ये सी एफ हो गया, सी एफ एक हमेशा पहले वाला लेते हैं, 13 है सी एफ कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी। तो median निकालने का फॉर्मूला है L N by two minus C F upon F into H. L fifty five, N by two पंद्रह है, फिफ्टीन रख दिया। सी एफ देखो एक पहले वाला है थर्टीन, थर्टीन रख दिया, फ्रीक्वेंसी है 6, 19 के सामने वाला, और एच फाइव है, fifteen minus three two upon six. तो ये देखो fifty five one point six seven आ रहा है, fifty six point seven. Take another question, एक एग्जाम्पल है, 85 टू 100 है, 100 से 115, 115 से 130, 130 से 150, फ्रीक्वेंसी 11 9 8 5 है। फाइंड median, median निकालना है। तो देखो चार ही एंट्री है, 15 का गैप है, 15 का गैप है इसमें सभी में। तो देखो 11 है, तो इलेवन लिख दिया, इलेवन में नाइन ऐड किया ट्वेंटी, ट्वेंटी में एट ऐड किया ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट में फाइव ऐड किया थर्टी थ्री, एन आ रहा है थर्टी थ्री, तो एन बाई टू क्या होगा, thirty three upon two, sixteen point five, sixteen point five, thirty three upon two कितना आएगा, सिक्सटीन पॉइंट फाइव, ठीक है, sixteen point five, sixteen point five किस में लाई करेगा, ट्वेंटी में, इलेवन से बड़ा है ना, इलेवन से बड़ा है ना ट्वेंटी, इलेवन और ट्वेंटी के बीच में आ रहा है ना, तो सिक्सटीन पॉइंट फाइव जो है इलेवन और ट्वेंटी के बीच में आ रहा है, तो इलेवन से बड़ा है तो अगले में आएगा, ट्वेंटी में लाई करेगा। तो ट्वेंटी के सामने देखो median क्लास क्या है, ट्वेंटी के सामने median क्लास क्या दिख रहा है आपको, ट्वेंटी के सामने median क्लास ये है हंड्रेड टू हंड्रेड फिफ्टीन, इसमें लोअर लिमिट हंड्रेड है, एच फिफ्टीन का गैप है, पंद्रह का ही गैप है। फ्रीक्वेंसी देखो ट्वेंटी के सामने नाइन है। सी एफ क्या लेते हैं, सी एफ एक पहले वाला लिया जाता है ना हमेशा, तो सी एफ इलेवन है, एक पहले वाला ट्वेंटी से पहले, ये सी एफ आ गया इलेवन, एक पहले वाला लेना है। जैसे ट्वेंटी में लाई कर रहा है तो ट्वेंटी से पहले वाला, ट्वेंटी में लाई कर रहा है ना अगर median क्लास, तो ट्वेंटी से पहले वाला सी एफ, एक पहले वाला लेते हैं। median निकालने का फार्मूला एल है N by two minus C F upon F into H. L hundred है, एन बाई टू की वैल्यू सिक्सटीन पॉइंट फाइव रख दिया, सी एफ एक पहले वाला इलेवन और फ्रीक्वेंसी नाइन है, नाइन रख दिया इंटू में फिफ्टीन। इसको सॉल्व किया, देखो सॉल्व करोगे आंसर आ जाएगा उसका, ठीक है, वैल्यू पुट कर देना। अब देखो लास्ट क्वेश्चन है fourteen point three, question number four, fourteen point three, ये कई बार आ जाता है। देखो ये इंक्लूसिव मेथड है, वन हंड्रेड एटीन से वन ट्वेंटी सिक्स, वन, अब देखो एक सौ छब्बीस से स्टार्ट होना चाहिए ना, लेकिन वो अगली एंट्री क्या है वन ट्वेंटी सेवन से वन थर्टी फाइव। अब ये वन थर्टी फाइव से स्टार्ट होना चाहिए, लेकिन यहाँ वन थर्टी सिक्स है। अब ये वन फोर्टी फोर पे है तो यहाँ भी वन फोर्टी फोर होना चाहिए, वन फोर्टी फाइव है। तो इसमें इंक्लूसिव मेथड में क्या करते हैं, पॉइंट फाइव कम कर देते हैं और पॉइंट फाइव बढ़ा देते हैं, ठीक है। इन क्वेश्चन में जैसे जनरली हम ये होता है ना ज़ीरो से टेन, फिर टेन से स्टार्ट होता है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स से स्टार्ट होना चाहिए तो, लेकिन यहाँ पे क्या स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पे वन ट्वेंटी सेवन से स्टार्ट हो रहा है। तो ऐसे क्वेश्चन में क्या करना है, पॉइंट फाइव कम कर देना, पॉइंट फाइव बढ़ा देना। तो एक सौ अठारह में पॉइंट फाइव कम किया तो ये आ रहा है one hundred seventeen point five, इसमें एक पॉइंट बढ़ा देना one twenty six, one twenty seven में एक पॉइंट कम किया one twenty six point five, one thirty five point, इसमें एक पॉइंट कम किया one thirty five point five, one forty four point five बढ़ा दिया। मतलब लोअर लिमिट में पॉइंट फाइव कम करना है, अपर लिमिट में सेम पॉइंट फाइव बढ़ा देना है। वन फोर्टी फाइव में पॉइंट फाइव कम किया वन फोर्टी फोर पॉइंट फाइव, वो इसमें एक बढ़ा दो one fifty three point five, इसमें एक पॉइंट कम करो one fifty three point five, इसमें बढ़ा दो one sixty two point five, point five बढ़ाना है, पॉइंट फाइव इंक्रीज़ कर देना, तो ये बन जाएगा तुम्हारा नया क्लास इंटरवल जो आएगा ना वो ये आएगा। अब देखो फ्रीक्वेंसी है three five nine twelve five four two, एक सी एफ का कॉलम बनाना है, ठीक है, सी एफ का एक कॉलम बना लेना। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी 3 है तो 3 लिख दिया, ठीक है, 3 में 5 ऐड किया 8, 8 में 9 ऐड किया 17, 17 में 12 ऐड किया 29, 29 में 5 ऐड किया 34, 34 में 4 ऐड किया 38, 38 में 2 ऐड किया 40। तो एन जो आ रहा है वो 40 आ रहा है। एन कितना आ रहा है 40। तो एन बाई टू क्या होगा, 40 अपॉन टू ट्वेंटी। 20 देखो 17 और 29 के बीच में, 17 से ज़्यादा होता है ना 20, 17 से ज़्यादा होता है ना वैल्यू 20, तो 29 में लाई करेगा वो, ठीक है। तो 29 के सामने देखो ये है 29 के सामने, तो median क्लास है 144.5 से 153.5, जिसमें लोअर लिमिट 144.5, ठीक है, और 29 के सामने फ्रीक्वेंसी दिख रहा है आपको 12, तो फ्रीक्वेंसी 12 है। सी एफ एक पहले वाला लेते हैं, 29 से एक पहले क्या है 17, ये सी एफ हो गया, ये क्या आ गया सी एफ, ठीक है, ये सी एफ आ गया 17। और एच गैप कितने का है, 9 का गैप है, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी फॉर्मूले में पुटअप करना है, L plus N by two minus C F upon F into H. L है 144.5, एन बाई टू कितना है 20, पुट कर दिया। सी एफ एक पहले वाला 17 पुट कर दिया। फ्रीक्वेंसी 12 है, एच 9 है, सॉल्व किया इसको 146.75 एम एम आ रहा है। तो इसमें करना क्या है, आपको एक कॉलम बनाना है सी एफ का, एन बाई टू करना है, लास्ट वाली जो ऑब्जर्वेशन आएगी वो एन बाई टू है, ठीक है। वो देखना है किस में लाई कर रहा है, जैसे 20 है तो 17, 16 और 21 है, तो 16 और 21 के बीच में आता है तो 21 में लाई करेगा, ठीक है। तो आई, अ, इसमें जो बचे हुए क्वेश्चन है 14.3 में, अ, do yourself, try to understand this video and do yourself, ठीक है। और बाकी I will send some question based on this, uh, uh, topic median, try to solve that, uh, these questions. So इस वीडियो में इतना ही है, thank you.